Hello guys, welcome to another video of stock market. Friend, Scan Steels Limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे और नंबर्स की बात करें तो नंबर जो है लैक्स में दिए गए हैं। और गाइस हम लोग चलते हैं इसके रिजल्ट्स पर। इस बार का इनकम है 258 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 219.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 276.9 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इनकम में इंक्रीज है, बट ईयर ऑन ईयर के इनकम में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 247 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 217.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 273 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, बट ईयर ऑन ईयर में गाइस इनकम में डाउन है, लेकिन एक्सपेंस बहुत कम हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट में थोड़ा रिकवर किया। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 14.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2.1 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है 11.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2.3 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 2.17 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर की सिर्फ इनकम में डाउन है, बट कंपनी का एक्सपेंस बहुत कम हुआ मटेरियल कॉस्ट में, जिसके कारण प्रॉफिट थोड़ा रिकवर किया है। और आप यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 967.4 करोड़ का और 23 में one thousand one thousand ninety six point seven crore का, जो कि इनकम में देखा जाए तो बहुत बड़ी फॉल है, बट एक्सपेंसेस हुआ है 943 करोड़ का और 23 में 1074.7 करोड़ का। बट एक्सपेंस देखिए इनकम डाउन तो है लेकिन एक्सपेंस बहुत ही ज़्यादा डाउन है, जिसके कारण ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 27.4 करोड़ का, 23 में 21.9 करोड़ का, जो कि इंक्रीज किया है। और नेट प्रॉफिट 21 करोड़ का और 23 में 15.3 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। ईपीएस कंपनी का 4 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, प्रॉफिट तो इंक्रीज है बट कंपनी का इनकम में डाउन है ईयर ऑन ईयर में और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में, ये थोड़ा सा इंपैक्ट कर सकता है, लेकिन गाइस प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 258 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 219.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 276.9 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 247 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 217 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 273 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 11 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 8.1 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2.3 करोड़ का प्रॉफिट है।
Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS one point five four rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का सिर्फ इनकम में गिरावट वो भी ईयर ऑन ईयर में और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम में गिरावट है, लेकिन एक्सपेंस बहुत कम होने के कारण गाइस प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ है। तो गाइस यहाँ पे अगर देखा जाए तो इसके शेयर की बात करें तो सिक्सटी नाइन रुपीज़ पे क्लोज किया था कल के दिन, वन पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट दिया था। लेकिन इनकम में जो गिरावट आई है ये थोड़ा बहुत इसमें इंपैक्ट कर सकता है। लेकिन अब देखना ये है कि मंडे के दिन कंपनी का शेयर किस तरह से इंपैक्ट करता है। लेकिन अगर हम देखेंगे तो वन वीक में फोर परसेंट का लॉस मिल चुका है, वन मंथ में वन पॉइंट एट परसेंट का, थ्री मंथ में एट परसेंट की लॉसेस देखने को मिला। मतलब कंपनी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रही है। इसलिए अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री, तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। अगर आप इसमें एवरेज करना चाहते हैं तो आप एवरेज भी कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.